ग्रीक दार्शनिकों के महान बिचार जब शेर मैदान छोड़ देते हैं, तो गीदर बहादुरी दिखाने लगते हैं। कंजूस और जूठे लोग बहुत जल्दी सौदा कर लेते हैं। जिन जगों पर कौशल की आवशक्ता होती है, वहां दबाव डालने से कोई भी काम नहीं होता है। बहुत सारी राय नाव को डुबा देती हैं। चंदन पर जहर का कोई असर नहीं होता, जबकि साप इस पर लिपते रहते हैं। सला सब लेते हैं, लेकिन बुद्धिमान ही इससे फाइदा उठाते हैं। ऐसा इनसान फरिष्टे से कम नहीं, जो दूसरों की गलतियों को छुपाता है, लेकिन अपने पापों का रोज हिसाब करता है। बहुत ज्यादा ज्यान होने के बावजूद किसी भी चीज़ पर नियंतरन न होना, दुनिया की सबसे बुरी बातों में से एक है। औरतों के बाल लंबे, लेकिन बुद्धि छोटी होती है। ज्यूट बोलना सची बात कहने से ज्यादा मुश्किल है क्योंकि ज्यूट को याद रखना पड़ता है, सच को नहीं। जो बात दूसरे लोग आपको बताते हैं, उसी बात को आप बाकी लोगों तक पहुँचाते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर कोई आपकी सुनाई गई बातों का विश्वास भी करें। सुनी हुई बातों से ज्यादा, देखी हुई चीजों पर ज्यादा विश्वास करना चाहिए अर्भी खाने से योनी टाइट होती है, आलू खाने से स्टन मोटे होते हैं, अनार खाने से योनी लाल होती है मनुष्य की किस्मत में क्या है, वह उसी के भीतर छिपा होता है किसी भी काम को जल्दी जल्दी करने से विफलता ही मिलती है शांती पूर्वक समय में बेटे अपने पिता को दफनाते हैं, लेकिन युद्ध में पिता अपने बेटों को दफनाते हैं जो व्यक्ती हर वक्त कमभी रहने की बात करता है और मस्ती से खुद को दूर रखता है तो वो जल्दी पागल हो जाता है और उसे इस बारे में पता भी नहीं चलता है ज्यान होना सबसे अच्छी बात है जबकि अज्यानता सबसे बुरी चीज है जब कोई औरत अपने बस्त्र उतार देती है तो वह अपना सम्मान भी उतार देती है दुनिया में जितने भी कींती या अमूल्य रिष्टे हैं उनमें दोस्ती सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है किनारे पर खड़े रहकर समुन्दर को देखना बहुत रोचक है प्रेन करने वाला हरिदय हमेशा जवान रहता है मुफ्त में मिला हुआ सिरका भी शहर जैसा मेठा लगता है परिस्थितिया मनुश्यों पर राज करती है कभी कोई मनुश्यत परिस्थितियों पर राज नहीं कर सकता है वही इनसान सबसे अच्छा है जो योजना बनाते वक्त या भय के बारे में बात करते हुए उन सभी बातों का ध्यान रखता है जो उसके साथ बीच सकती है लेकिन जब कदम बढ़ाने की नौबत आए तो वह साहसी बन जाता है